कमेंटोर ए के सिंह और आज फिर हम RPSC library ग्रेड टू की तैयारी करेंगे, यानी कि RPSC library ग्रेड टू की जो आपकी वैकेंसी निकली है उसमें हम क्या देख रहे हैं, एक थ्योरी सेक्शन, फिर हमारा प्रैक्टिकल सेक्शन मतलब प्रैक्टिस सेक्शन और कहीं ना कहीं मॉक टेस्ट सीरीज और प्रीवियस ईयर हम देखेंगे, जिससे हम क्या कर सकें, एक बेहतरीन तैयारी कर सकें, जिससे आपको थ्योरी सेक्शन में भी सारी चीज़ समझ हो जाए, कवर हो जाए और पूरा का पूरा जो आपका थ्योरी सेक्शन है उससे प्रैक्टिस सेट से पी वाई क्यू से और एक क्या है, एक प्रैक्टिस टेस्ट और पी वाई क्यू और मॉक टेस्ट की जब सीरीज़ आपके चलेगी तो क्या है, क्वेश्चन आपको ज़्यादा से ज़्यादा यूज तरह से याद होंगे और थ्योरी आपने पढ़ ही ली होगी। तो समय व्यर्थ न करते हुए आज है हमारी यानी कि नेक्स्ट क्लास। आज को हमें क्या देखना है, आज हमें और जितने भी आपके पी वाई क्यू हैं यानी कि पी वाई क्यू कराए जाएंगे और आपके मॉक टेस्ट कराए जाएंगे, वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेंगे। तो टेलीग्राम चैनल को कर लीजिए ज्वाइन, यूट्यूब चैनल को करिए सब्सक्राइब और वीडियो करिए लाइक। ठीक है बच्चों, चलिए तो आज का टॉपिक क्या है, आज का हमारा क्या है, आज का हमारा टॉपिक है आपका यानी कि सिलेबस के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, तो सिलेबस में आपका टॉपिक देखते हैं आज क्या करवाया गया। आज है आपका शायद से कॉपीराइट, तो आज है आपका कॉपी, एक मिनट, ठीक है, copyright Act, ठीक है, copyright Act. अब आप copyright Act पढ़ रहे हो तो copyright Act है क्या, हमें copyright Act की ज़रूरत क्यों पड़ी, copyright Act से यानी कि संबंधित हमें यानी library में क्या काम है, तो ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं पढ़नी है और copyright Act से ऊपर आपको क्वेश्चन देखने के लिए मिलेगा। यानी कि copyright Act जो है आपका किससे संबंधित है, बौद्धिक संपदा अधिनियम से। यानी कि copyright Act किससे संबंधित है, बौद्धिक संपदा अधिनियम। तो किससे संबंधित है, लिखिए बौद्धिक संपदा का अधिकार।
ठीक है, इससे कहीं ना कहीं आपका क्या संबंधित है, आपका copyright Act. अब copyright Act जब आपको इस तरह से संबंधित आएगा तो सबसे पहली बात आती है copyright Act आज के चलन से ही आपको देखने के लिए मिला है या पुराने समय में भी copyright Act था। भाई आप ये मान के चलो library क्या है, पुराने समय से चली आ रही है। अब library पुराने समय से चली आ रही है तो library क्या copyright Act भी पुराने समय से था? तो इसमें आपको जवाब है नहीं, यानी कि इसका क्या जवाब होगा, नहीं। क्यों? क्योंकि पुराने समय में जो आपने लेख हैं, यानी कि लेखक होते थे जो लेख लिखते थे, संगीतकार संगीत गाते थे, कलाकार अपने इन जो चीज़ें करते थे, वो कहीं ना कहीं जो रचनाएं थी, उनकी कृतियाँ थी, उनका उद्देश्य कहीं ना कहीं क्या था, प्रसिद्धि पाना, कि क्या है, मुझे प्रसिद्धि चाहिए। पैसे का उद्देश्य यानी कि पैसा कमाना नहीं था। अब पैसा कमाना नहीं था तो कहीं ना कहीं जो कहीं ना कहीं इस प्रश्न का जो यानी कि copyright Act की बात भी नहीं उठती है। अब copyright Act क्या है, एक तरह से आज के दौर का या फिर एक तरह से आज के दौर में कहीं ना कहीं जिसमें लोग क्या करने लगे हैं, चोरी करने लगे हैं। क्या करने लगे हैं, चोरी करने लगे हैं, कट कॉपी पेस्ट करने लगे हैं। किसी की मेहनत का क्या है, अपने अंदर एक तरह से अपने उसके मेहनत से अपने आप को पैसे के धन की संपत्ति से रखने लगे हैं। तो इसलिए copyright Act की ज़रूरत पड़ी। और कहीं ना कहीं ए, आपने प्लेगरिज्म कहीं ना कहीं आजकल क्या है, अगर मैं यानी कि इस साउंड यानी कि एक साउंड है ए, और ए साउंड को मैं यूज़ करता हूँ अपने क्या है किसी भी वीडियो में, किसी भी उसमें, तो क्या है मैं उसकी मेहनत यानी उसकी मेहनत जिसने वो गाना गाया है, जिसके संगीत है, उसका क्या कर रहा हूँ और उसकी बिना परमिशन के लिए उस चीज़ को यूज़ कर रहा हूँ, तो वो एक तरह से copyright Act के अंदर मानी जाती है। यानी कि ओवरव्यू पता लग गया आपको copyright Act क्या है। अब copyright Act का मुख्य यानी कि मुख्यतः लेखक, प्रकाशक, फिल्मकार, पुस्तकालय अध्यक्ष, संगीत का संगीत जो आते हैं संगीतकार, कला आदि में से संबंधित है। किससे किससे संबंधित है आपके, यानी कि copyright Act मुख्यतः लेखक, प्रकाशक, फिल्मकार, पुस्तकालय अध्यक्ष, संगीत, कला आदि से संबंधित है। ठीक है, तो ये क्या क्या है, संबंधित है। अब संबंधित है तो कहीं ना कहीं आपको इन सब चीज़ों के बारे में पता चलेगा कि कॉपीराइट किससे संबंधित है। अब copyright Act यानी कि आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट तो क्या होता है, तो ये क्या है, जीवन के सभी वस्तुओं से संबंधित होता है। क्या है, जो आईपीआर है, आईपीआर यानी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, वो जीवन के सभी क्या है पहलुओं से संबंधित होता है। ये पर ये जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का एक अंग है। क्या है, एक अंग माना जाता है, चाहे कृषि का क्षेत्र हो, चाहे विज्ञान का क्षेत्र हो, चाहे आपका किसी भी क्षेत्र का हो, वो क्या है आईपीआर में आता है। और ये कॉपीराइट है ये किससे संबंधित है, ये आपके इन सब चीज़ों से संबंधित देखा जाता है। यहाँ तक की कहानी आप समझ गए। अब आता है कॉपीराइट और आई यानी कि इंटेलेक्चुअल बौद्धिक संपदा अधिनियम केवल छापे हुए सामग्री को ही शामिल नहीं करता, उसमें पेटेंट आते हैं। क्या आते हैं आपके, यानी कि कॉपीराइट, copyright Act एंड आपका आईपीआर यानी कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, याद रख लेना इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट की बात कर रहा हूँ मैं, में खाली छपे हुए नहीं आते, उसमें क्या आता है आपका, इसके अंदर आते हैं पेटेंट, पेटेंट आ गया आपका, आप फिर आपका आ जाएगा ट्रेडमार्क आ जाएगा, ट्रेड मार्क, फिर आपका आ जाएगा ट्रेड या फिर ट्रेड सीक्रेट्स, फिर आपका आ जाता है इंडस्ट्रियल डिज़ाइनिंग, अब फिर आपका आ जाएगा एक आता है जीआई टैग और कंप्यूटर सॉफ्टवेयर, ये सारे के सारे एक तरह से इसके अंदर आ जाएंगे जितने भी क्या है चीज़ें हैं। तो यहाँ तक आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई कि copyright Act में क्या है, क्या नहीं है और क्या संबंधित है, यानी कि copyright Act, आईपीआर दोनों की चीज़ें समझ में आ गई। अब क्या है copyright Act क्या है, एक ऐसी यानी कि एक कानून है जिसमें रचनाकार आविष्कार की रचना को उसकी अनुमति के बिना कोई भी व्यक्ति अपनी मर्जी से छाप नहीं सकता, उसे चोरी नहीं कर सकता और कहीं ना कहीं उसका उपयोग नहीं कर सकता। क्या कहता है copyright Act? अब चलते हैं copyright Act पर, यानी कि ब्रीफली आपको चीज़ें समझ में आ गई। और इससे कॉपीराइट राइट एक्ट क्या कहता है, यानी कि copyright Act क्या कहता है, कानून क्या कहता है, जितने भी यानी कि को-, कोई भी यानी कि रचनाकार और आविष्कार कारक की रचना की, यानी कि की रचना की, अ-, आ-, आपको मैं लिखवा यानी कि यहाँ पर लिखने रहा हूँ, कुछ की जो रचना होती है उसकी अनुमति के बिना कोई भी ले नहीं सकता, कोई भी छाप नहीं सकता, कोई भी उसे बेच नहीं सकता। जैसे कि मान के चलिए अगर मैं हूँ, मैंने कोई किताब लिखी तो आपको मेरी अनुमति लेनी पड़ेगी कि सर मैं आपकी ये किताब से ये चीज़ ले सकता हूँ, ये चीज़ क्या नाम अपने टेक्स्ट में या फिर अपनी वीडियो में यूज़ कर सकता हूँ, तो वो क्या है एक अनुमति, आ, आ, और मैं आपको परमिशन दे दूँ तो कहीं ना कहीं वो copyright Act का क्या है दायरा ख़त्म कर देती है। पर copyright Act क्या करती है, आपने मैंने मेरी कुछ आविष्कार है, मेरा कुछ चीज़ है और आपने क्या है मेरे से बिना परमिशन चीज़ें क्या है उसे छाप दिया करित, तो मैं मेरा अधिकार है कि मैं आपको एक तरह से लीगली क्या कर सकता हूँ, copyright Act के ज़रिए में डाल सकता हूँ। कुछ चीज़ें होती हैं ओपन सोर्सेज, यानी कि ओपन सोर्सेज होती हैं पर उ-, उनमें भी क्या है आप उसे यूज़ नहीं कर सकते, उन्हें एज ए ज्ञान के रूप में प्रदान कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप क्या है किसी किताब यानी जैसे इग्नू का स्टडी मटेरियल है, ठीक है, उसे कहीं ना कहीं यूज़ एक तरह से छाप कर यूज़ नहीं करा जा सकता, उसको क्या है पढ़ा कर छात्रों तक ज्ञान प्रदान करना, छात्रों को क्या है उससे ज्ञान प्रदान करना, वो अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, तो वो copyright Act के ज़रिए में नहीं माना जाता है। ठीक है, अब copyright Act में जब आपको सारी सारी आपको चीज़ें पता लगी, प्रकाशक आ गया, नाटककार आ गया, फिल्मकार आ गया, ये, ये संगीत आ गई, सारी चीज़ आ गई copyright Act के में। अब copyright Act क्या कहता है, यानी कि उसका जो चरण है वो किस तरह से आया है वो भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ तक कि कहानी समझ में आ गई, सब चीज़ आपको पता लगी। अब आते हैं नेक्स्ट, आते हैं copy R I G S T right act का प्रादुर्भाव। अब इसका क्या है, प्रारंभ में ही एक तरह से बड़ी संख्या में क-, अ, क्या थी, जैसे मान के चलिए पुराने समय में क्या होता था, एक ने क्या लिख दी, आविष्कार कर दिया किसी रचना का, किसी उपन्यास का, उसमें उसका नाम बदल दिया, नेक्स्ट ने क्या करा, उसका, अ, अ, किरदारों का नाम बदला और एज इट इज वैसी स्टोरी छाप दी। तो कहीं ना कहीं वो क्या थे, एक तरह से चोरी सबसे ज़्यादा हो रही थी। तो कहीं ना कहीं इसको बचाने के लिए, इसको क्या है एक तरह से, अ, इस मेंटेन करने के लिए पंद्रहवीं शताब्दी में मुद्रा कला के आविष्कार के बाद क्या हुआ, उन्नीस यानी कि स-, ओ, अ, 1709 में, यानी कि 1709 में विश्व का सर्वप्रथम कॉपीराइट अधिनियम इंग्लैंड के अस्तित्व में आया था। लिख लीजिए क्योंकि हमें पता होना चाहिए copyright Act क्या है, कब आया। तो सबसे पहले यानी कि उन्नीस सौ सॉरी सत्रह सौ नौ में विश्व का विश्व का सर्वप्रथम copyright Act इंग्लैंड में अस्तित्व में आया। ठीक है, अस्तित्व में आया था। अब क्या हुआ, उन यानी कि उसके मैक्सिमम 80 साल के आसपास, यानी 1790 में फिर क्या हुआ, इंग्लैंड की तर्ज पर अमेरिका लाया। लिखिए सेकंड पॉइंट, सत्रह सौ सत्रह सौ हाँ सत्रह सौ नब्बे में आया था। कुछ चीज़ें थोड़ा सा वैसे भी हो सकता है कि याद ना हो या फिर कभी-कभी मेरे दिमाग से स्लिप हो जाती है, तो अगर कुछ चीज़ गलत हो तो आप बता दीजिए। वैसे मैं भी आपको क्या है बिल्कुल एक्यूरेट चीज़ नोट्स बनाकर ही दे रहा हूँ, क्योंकि ऐसा है कि अगर यहाँ गलत पढ़ाया या फिर यहाँ गलती हुई तो आगे आपको भी उस चीज़ में गलती देखने के लिए मिलेंगी, इसलिए मैं बिल्कुल सही चीज़ों को देखकर और समझकर पढ़ाता हूँ। ठीक है, वैसे भी क्या है, teaching is a teaching process, यानी कि पहले टीच करो, पहले या खुद पढ़ो और फिर कहीं ना कहीं पढ़ाया जाता है चीज़ें, ये आपको पता ही होंगी। ठीक है, इंग्लैंड के बाद कहाँ आया, यानी कि इंग्लैंड की तर्ज पर पर अमेरिका में आया। ठीक है, क्या हुआ, अमेरिका में आया। फिर अमेरिका के अधिनियम में यानी कि विदेशी रचनाओं को कृति के लिए प्रावधान नहीं था। क्या था, पहले प्रावधान नहीं था, पर, पर क्या हुआ, बाजार में विदेशी कृतियों से भरने के कारण उसने जिसका क्या है एक तरह से अमेरिका ने भी रचनाओं और आ, क्या है अर्थव्यवस्था को ध्यान कर रखते हुए फिर संशोधन आए, यानी कि इसका क्या हुआ, आ, इसमें यानी कि फिर क्या हुआ 1891 में अमेरिका में संशोधित अधिनियम लाया। ठीक है, तो ये दोनों चीज़ें पता लग गई, यहाँ तक आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होगी। यानी कि कैसे शुरू हुआ, सबसे पहले कहाँ आया, सबसे पहले आपका इंग्लैंड में आया, फिर सत्रह सौ यानी कि सत्रह सौ नब्बे में अमेरिका में आया, और फिर इसका क्या हुआ, एक तरह से ये क्या हो गया, पूरा का पूरा चेंज ही हो गया। यानी कि ये जो अधिनियम था, ये अधिनियम कहाँ चला गया, एक तरह से पूरा का पूरा पारित हो गया। और पारित होने का मतलब ये हो गया कि इस अधिनियम के तहत आपका शुरुआत हो गई थी copyright Act के चीज़ों के जरिए। अब आते हैं copyright Act में क्या आता है इंडिया के ऊपर, यानी कि हमें क्या पढ़ना है, इंडियन copyright Act. ठीक है, अब इंडियन copyright Act का क्या चलता है, यानी कि ईस्ट इंडिया कंपनी ने 15 दिसंबर नाइनटीन सॉरी 1847 में copyright Act को पास किया था। क्या करा था, लिखिए, ईस्ट इंडिया इंडिया कंपनी ने 15 दिसंबर 1847 में, जैसे मान के चलिए सीधे सीधे अपने आज़ादी से एक साल पहले, सॉरी एक सदी से एक सौ साल पहले को कॉपीराइट copyright Act पास किया। ठीक है, क्या किया, कॉपीराइट पास किया। फिर क्या आया, ब्रिटिश ब्रिटिश कॉपीराइट अधिनियम 1911 में पास हुआ। लिखिए क्या है, ब्रिटिश ब्रिटिश copyright Act 1911 में पास हुआ। ठीक है, अब यहाँ तक की कहानी समझ में आ गई। अब क्या हुआ, दोनों अधिनियम को मिलाकर 1914 में प्रथम कॉपीराइट अधिनियम बना। यानी कि एक इसे इसे मिलाकर कहीं ना कहीं इसके बाद बना था क्या, दोनों को, दोनों अधिनियम नियम को मिला कर 1914 में प्रथम copyright Act बना। ठीक है, तो क्या बना? copyright Act बना। फिर आया, हम आते हैं, अब आते हैं अपने यहाँ तक आपकी समझ में आ गया, यानी कि यहाँ तक कि ईस्ट इंडिया कंपनी और जो हमें अंग्रेजों ने करा, गुलाम बनाया, उसके अंदर copyright Act आया था। अब आपको क्या है, जिस भी बच्चे को सी टेट के यानी कि सी टेट के प्रीवियस ईयर चाहिए और नोट चाहिए और पी यानी कि UGC NET library science Hindi English में पी वाई क्यू चाहिए आपको, इंग्लिश में चाहिए आपको, पॉलिटिकल साइंस में चाहिए, तो वो आप सभी सौ रुपये में ले सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब आते हैं, यहाँ से कहानी शुरू होती है, यानी कि आज़ादी के बाद क्या है, आज़ादी के बाद हमारे में कानून में यानी कि सबसे पहला आया, लिखिए आपका आता है स्वतंत्र, लिख लीजिए स्वतंत्र लिख रहा हूँ, यानी कि आज़ादी मिल चुकी है हमारे भारत को, तो आज़ादी के बाद स्वतंत्र भारत में, स्वतंत्र भारत में सर्वप्रथम 1957 में कॉपीराइट अधिनियम भारत सरकार द्वारा पारित किया गया, यानी कि copy R I G H T right act Bharat सरकार द्वारा पारित किया गया। ठीक है, तो ये क्या था? copyright Act पास किया गया। अब क्या था copyright Act में, अब आप क्या है, जैसे क्या है, संविधान में चैप्टर्स होते हैं, संविधान में भाग होते हैं, तो कहीं ना कहीं जो copyright Act था आपका फिफ्टी सेवन वाला, उसमें क्या थे, इसके अंदर आपके अनुच्छेद थे, यानी कि कुल अनुच्छेद, कुल अनुच्छेद 79 थे, कुल 14 अध्यायों में बटा हुआ था। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, यानी कि इस तरह से अगर आपको क्या है कोई चीज़ समझा रहा है तो आपको ये भी चीज़ें बिल्कुल नोट करके रख लेनी है, क्योंकि ये rajasthan के पेपरों में, सारे पेपरों में copyright act, intellectual property right, patent, plagiarism, ये सारे के सारे आपको ट्रेडमार्क, ये आपको देखने के लिए मिलेंगे, चाहे आपका कोई सा भी एग्जाम हो, five laws of library science. तो यहाँ तक की कहानी समझ में आ गई, 79 और 14। अब आते हैं इसके बाद इसमें एक क्या था, इस अधिनियम में एक अनुच्छेद था जिसे हम कहते हैं तेरह। अनुच्छेद तेरह उन कृतियों का विवरण प्रस्तुत करता है जिनका यानी जिस यानी कि जिस पर यह अधिनियम लागू होता है। यानी कि अनुच्छेद चौदह में कॉपीराइट का अर्थ बताया गया है। चौदह एक में ये कहा गया है कि कॉपीराइट का अर्थ एकमात्र अधिकार किसी भी साहित्यिक, नाटककार और संगीतकार की कृतियों को निम्न कारणों से क्या कर सकता है, उसे कोई भी उसको हानि नहीं कर सकता, उसका चोरी नहीं कर सकता और वह उसका ओनर है, यानी कि ओनर के बारे में बताया गया है। ठीक है, अब आते हैं यानी कि जो पूछे जाते हैं। देखो कहीं ना कहीं अनुच्छेद आपका एक चीज़ समझिए, भारतीय संविधान में अनुच्छेद तेरह क्या है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो copyright Act में भी तेरह इंपॉर्टेंट है। चौदह क्या है, चौदह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट माना जाता है, यानी कि चौदह से लेकर क्या है अट्ठारह तक आपके जाने जाते हैं, तो इसलिए चौदह भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट माना जाता है। अब आते हैं यानी कि आपको अधिनियम पता चल गया, सारी चीज़ें पता चल गई और कहीं ना कहीं अनुच्छेदों के बारे में भी पता चल गया। अब एक चीज़ का और ध्यान रखिए, यानी कि अनुच्छेद नंबर पंद्रह, इसमें क्या कहते हैं, आर्टिकल, एक मिनट, आर्टिकल नंबर पंद्रह, पंद्रह में क्या कहा जाता है, या पंद्रह पॉइंट तेईस कह लीजिए, उसमें क्या कहा जाता है, इसमें कॉपीराइट तथा आधुनिक रचना यानी टेक्नोलॉजी का उल्लेख किया गया है और ये सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाने वाला माना जा रहा है, क्योंकि टेक्नोलॉजी यानी कि कॉपीराइट तथा आधुनिक आधुनिक सूचना प्रौद्योगिकी, जिसे क्या कहते हैं, टेक्नोलॉजी का जिक्र आता है। अब धीरे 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 चलते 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 हमारे यानी कि इस जो प्रौद्योगिकी कंप्यूटर का जो दौर हुआ, कहीं ना कहीं कॉपीराइट का एक एडवांस वर्जन भी आया, यानी कि 1987 में इस दिशा में क्या करा गया, कार्य को प्रारंभ किया। मानव संसाधन और विकास मंत्रालय द्वारा उन्नीस सौ नब्बे से लेकर उन्नीस सौ इक्यावन में कार्य दल का गठन किया गया। उस क्या करा गया, लिख लीजिए, इसको देखते हुए यानी कि लिखिए 1987 में इस दिशा में कार्य प्रारंभ हुआ और मानव संसाधन, चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं, यानी कि संसाधन एवं विकास मंत्र मंत्रालय द्वारा 1990 से इक्यावन में एक कार्य दल का गठन किया गया। ठीक है, ये आपको पता होगा। ये इस कार्य दल के द्वारा ही किए गए संशोधन को लोकसभा में रखा गया था। अब आती है उन्नीस यानी 1992 में दोनों सदनों में स्वीकृति मिली और संयुक्त समिति की रिपोर्ट ने 24 अगस्त 1993 को लोकसभा में पेश किया था। अब आते हैं यानी कि जो copyright Act का जो दूसरा संशोधन है, यानी कि आपसे पूछ इस तरह से पूछा जा सकता है ये, यानी कि पूछा किस तरह जाएगा, copyright Act द्वितीय संशोधन बिल कब आया, तो आपको बताना है वो 1992 में आया था और को 11 मई 1994 को लोकसभा में पास किया। ठीक है, तो जी क्या और डेट क्या आती है उसकी, 13 मई, ये लिख लीजिए, डेट का पास थी 13 मई 1994 को राष्ट्रपति जी की स्वीकृति मिल गई थी। राष्ट्रपति राष्ट्रपति की स्वीकृति मिली। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। फिर आता है यानी वर्तमान भारत में इलेक्ट्रॉनिक विभाग और तथा मानव संसाधन विकास के मंत्रालय के अधिनियम में समय समय पर आवश्यक संशोधन को देखने को मिले और इन विभागों के अधिकार किसके पास है, निस्टॉक के अधिनियम, पुलिस आदि के अधिनियम एक तरह से सख्ती से लागू किए गए, यानी कि आपका जो N A double S निस्कॉम, ठीक है, ये आपके पता होना चाहिए। चलिए यहाँ तक कि आपको कहानी समझ में आ गई। अब copyright Act एवं पुस्तकालय सेवा की बात आती है। भैया copyright Act और पुस्तकालय सेवा से संबंधित क्यों है? यानी कि आप जो copyright Act का बात कर रहे हो, copyright Act हमें library में, एक मिनट, library में क्यों पढ़ना पड़ रहा है? क्योंकि copyright Act जो है हमें library में इसलिए पढ़ना पड़ रहा है, हम किससे घिरे हुए हैं? एक किताबों से घिरे हुए हैं। यानी कि हम किससे घिरे हुए हैं? किताबों से। सारी जगह हम किताबों से घिरे हुए हैं। लाइब्रेरियन क्या है? किताबों का एक तरह से घिरा हुआ व्यक्ति है। अब जो कोई भी घिरा हुआ व्यक्ति होगा तो उसे किताबों के बारे में भी जानना पड़ेगा। आपने यानी कि ए आदमी ने बी आदमी की, यानी कि ए आदमी ने अपने बी आदमी की किताब एक तरह से कॉपी कर ली, या बी आदमी ने ए आदमी की किताब कर ली, तो आपको ये पता होना चाहिए कॉपी किताब है, तो कहीं ना कहीं copyright Act का कहीं ना कहीं यूज़ पता होना चाहिए। अब इसी में आता है fair use का कॉन्सेप्ट, यानी कि आपको fair use का भी कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। fair use, fair use क्या है? fair use एक शब्द का प्रयोग मुख्यतः अमेरिका में किया गया था और ब्रिटेन ने इसे फेयर डीलिंग शब्द का प्रयोग किया गया था। यानी कि ये जो शब्द है ये क्या है? अमेरिका, ठीक है, अमेरिका का शब्द है। और जो फेयर डीलिंग ये क्या है? ये शब्द कहाँ का है? आपका ब्रिटेन का, ठीक है। ये दोनों चीज़ें याद रखना कि आपको ये शब्द भी पूछे जा सकते हैं। अब इसमें क्या बताया गया है, कृति को बिना हानि पहुंचाए या बिना उसकी आज्ञा के किसी भी कॉपीराइट एक तरह से जो उसका समाचार है, सूचना है, मंच है, ज्ञान है, उसको क्या है आप एक तरह से यूज़ नहीं कर सकते। यानी कि fair use का मतलब ये है कि जो फेयर है, जो चीज़ सामने है, बिल्कुल एक तरह से प्योर fair use के तौर पर कहा जाता है। यानी कि इसमें क्या होता है, हम क्या करते हैं, अभी तक जो कानून थे उसमें क्या कर रहा था, कॉपी कर लेता था चीज़ों को, एक तरह से यूज़ भी कर सकता था। fair use में आपकी एक तरह से प्रतिलिपियों का मन एक यानी कि सारे के सारे बाजार में इसका आ, क्या है यूज़ हो रहा था, तो fair use का कॉन्सेप्ट भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। अब आते हैं लास्ट आपका, यानी कि अब आते हैं इंटरनेशनल कॉपीराइट, यानी कि इंटरनेशनल कॉपीराइट। इंटरनेशनल कॉपीराइट में क्या है, ऐसे कोई अधिनियम अभी तक नहीं बना है जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रतिलिपि यानी कॉपीराइट के सुरक्षा प्रदान करे। अधिकतर देशों ने बर्लिन कन्वर्सेशन तथा यूनिवर्सल कॉपीराइट कन्वर्सेशन, यानी कि एक तो आपका क्या है बर्लिन कन्वेंशन और दूसरा क्या है, यूनिवर्सल कॉपीराइट कन्वेंशनल के सदस्य हैं, जो कि रचना यानी रचनाकार को उन देश, देशों में भी सुरक्षा प्रदान करते हैं जहाँ जो वहाँ के नागरिक नहीं हैं। यानी कि एक तरह से क्या कहा गया है इन इसमें क्या है, ये 1863 में क्या हुआ, सम्मेलन हुआ था। अब इस सम्मेलन में क्या, इसका उद्देश्य क्या था, विदेशी लेखकों को यानी कॉपीराइट की सुरक्षा करी जाए। और स्विट्ज़रलैंड में यानी 1886 में स्विट्ज़रलैंड में हुई बैठक में के स, में सदस्य देशों ने स्वीकार किया कि कहीं ना कहीं copyright Act की हम चीज़ों को मानेंगे। फिर आता है एक आपका आता है डब्ल्यू I P O यानी कि world intellectual property right act की स्थापना कब हुई, आपकी हुई थी 1967 में, यानी कि ये भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। अब यहाँ पर ठीक है, अब ये जो लास्ट पॉइंट बचता है आपका, लास्ट पॉइंट इसमें आता है, लास्ट पॉइंट आता है 60 वर्ष वाला। ये जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है 60 वर्षों वाला, ये चीज़ ध्यान रखना, 60 वर्ष जब आपके पूरे हो जाएंगे, 60 वर्ष यानी कि लेखक की मृत्यु के 60 वर्ष के बाद आप चीज़ों को क्या कर सकते हो, उसको यूज़ कर सकते हो। यानी कि मान लीजिए कोई व्यक्ति आज के दिन मरा, जो कि एक लेखक है या फिर एक कोई भी कलाकार है, वो मरा और आज क्या है 24, तो इसके 60 वर्ष बाद यानी कि आज आप 30 साल के हो, ठीक है, आप में दिमाग आया तब क्या है इस चीज़ को जानना महसूस करा, ठीक है। आपके 60 वर्ष कब होंगे, जब आप 90 साल के होंगे। 90 साल में मुझे तो लगता नहीं कोई भी अपॉर्चुनिटी पाना चाहता है या फिर इस तरह की चीज़ें पाना चाहता होगा, तो वो क्या करता है अपने बेड पे आराम से उसे अपने दिन गिनना शुरू कर देता है, या फिर ये सोचता है कि मुझे अब आराम चाहिए, ठीक है। तो ये क्या कहा गया है, 4 और 2 यानी 84, ठीक है, 84 यानी कि 28 फरवरी की जगह अगर 29 का दिन होगा तो 29 से यूज़ कर सकता है और एक नहीं तो 1 मार्च से यूज़ कर सकता है। ये क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो ये था आपका आज का कॉपीराइट का टॉपिक और इसमें आपके क्या नाम सारी चीज़ें मैंने कवर कर दी जितनी आपके एग्ज़ाम में, एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछी जाती हैं, ठीक है बच्चों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.